बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Dear students, how are you? कैसे हैं सब? उम्मीद है अच्छे होंगे। तो आज हम अपना नेक्स्ट टॉपिक स्टडी करने जा रहे हैं, VSEPR theory. प्रीवियस टॉपिक में, प्रीवियस वीडियो में आप लोगों ने स्टडी किया था कि लेविस कंसेप्ट की लिमिटेशंस क्या हैं और उन लिमिटेशंस की बेस पे मॉडर्न थ्योरीज कौन-कौन सी डेवलप हुई, और उनमें पहली जो थ्योरी हमने स्टडी की थी वो थी VSEPR theory. और VSEPR theory को हम डिटेल में देखते हैं तो हम कहते हैं Valence Shell Electron Pair Repulsion theory. Valence shell किसी भी एटम का और मॉलिक्यूल का valence shell, outer shell, outer shell के अंदर मौजूद जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन को क्या करते हैं? रिपेल। तो वैलेंस शेल में इलेक्ट्रॉन्स इलेक्ट्रॉन्स को रिपेल करते हैं तो हम कहते हैं इलेक्ट्रॉन्स रिपल्शन। वो थ्योरी जो वैलेंस शेल में इलेक्ट्रॉन्स की रिपल्शन के बारे में हमें बताए उसे कहते हैं VSEPR theory, या हम कहते हैं Valence Shell Electron Pair Repulsion theory. तो हम इसको प्रोनाउंस करते हैं Valence Shell Electron Pair Repulsion theory, और इसको प्रोनाउंस करेंगे VSEPR, VSEPR theory. ठीक है, तो आज हम क्या देखेंगे, इसका जस्ट इंट्रोडक्शन देखेंगे VSEPR theory का कि ये किस साइंटिस्ट ने इसको डेवलप किया और मज़ीद डेवलपमेंट कब आई, मॉडिफाई कब किया गया और इसकी बेसिक एजम्पशन क्या थी। और VSEPR theory के पॉस्टुलेट्स, चार पॉस्टुलेट्स हैं जो आपकी बुक में गिवन है। तो यहाँ पे वो चारों पॉस्टुलेट्स हम स्टेप बाय स्टेप पढ़ेंगे। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, तीन पॉस्टुलेट्स और तीसरे पॉस्टुलेट का दूसरा हिस्सा, और यहाँ पे फोर्थ पॉस्टुलेट, और यहाँ पे हम कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट, इंपॉर्टेंट पॉइंट को भी डिस्कस करने जा रहे हैं। तो ये वीडियो गौर से देखिएगा, it is very important. तो चलें स्टार्ट करते हैं। अ, सबसे पहले देखते हैं हिस्ट्री। हिस्ट्री में VSEPR theory को जो शुरू किया वो किया सेजविक एंड पॉल ने, इस चीज़ को इंट्रोड्यूस करवाया। तो सबसे पहले जो इंट्रोड्यूस करवाया सेजविक एंड पॉल सुजेशंस, उसने क्या सुजेशन दी? उसने कहा कि ये जो शेप्स या ज्योमेट्री है, मॉलिक्यूल्स की शेप्स को या ज्योमेट्री को एक्सप्लेन किया जा सकता है बाय the bond pair और लॉन पेयर। और बॉन्ड पेयर या लॉन पेयर को कंबाइन करके हम बोलते हैं इलेक्ट्रॉन पेयर। कंबाइन करके क्या बोलते हैं? Electron pair. और इसकी डिटेल में दो चीज़ें, दो किस्म के पेयर होते हैं, एक लॉन पेयर होता है और एक बॉन्डिंग पेयर होता है। ये देख लें कि लॉन पेयर बॉन्डिंग पेयर में क्या डिफरेंस है। लॉन पेयर और बॉन्ड पेयर। बॉन्ड पेयर वो होता है जो दो एटम्स आपस में बॉन्ड बनाते हैं, म्यूचुअल शेयरिंग करते हैं। जैसे हमने कोवेलेंट बॉन्ड में कहा था mutual sharing of one electron pair is called single bond. तो जो दोनों एटम्स की तरफ से इलेक्ट्रॉन पेयर शेयर किया हुआ हो, म्यूचुअल शेयर किया हुआ हो, उसे कहते हैं बॉन्डिंग पेयर। और किसी भी एटम के न्यूक्लियस के सराउंड में, अराउंड में वो इलेक्ट्रॉन पेयर जो उसका अपना हो, जो उसका अपना हो, जैसा कि हमने अमोनियम क्लोराइड में कहा था कि नाइट्रोजन के पास एक लोन पेयर मौजूद है, तो जो उसका अपना इलेक्ट्रॉन पेयर होता है उसे कहते हैं लोन पेयर। और वो इलेक्ट्रॉन जो दूसरे एटम के साथ मिलके म्यूचुअल शेयरिंग करके बॉन्ड बना रहा हो उसे कहते हैं बॉन्डिंग पेयर। ठीक है, अब देखते हैं कि सेजविक एंड पॉल ने क्या कहा। उसने कहा कि shapes और geometry of molecules can be decided by both bonding pair and lone pair. It's mean overall it is considered electron pair. Electron pair से मॉलिक्यूल्स की ज्योमेट्री को या शेप्स को डिसाइड किया जा सकता है कि उसकी शेप कैसी होगी। ठीक है, तो ये मॉलिक्यूल्स कहाँ पे होंगे, ये लोन पेयर या बॉन्ड पेयर, ये जो इलेक्ट्रॉन पेयर कह रहे हैं कहाँ पे होंगे, in outer orbital of central atom. एक एटम सेंट्रल, हम का क्या मतलब है, सेंट्रल एटम, एक एटम सेंटर में होगा और बाकी एटम्स उसकी यूं तर साइडों पे लगे हुए होंगे। एक यहाँ पे सेंटर में, इस जगह पे सेंटर में एक एटम होगा और बाकी ग्रुप साइडों पे लगे हुए होंगे। तो जो सेंटर में होगा उसे कहेंगे सेंट्रल एटम। तो हम कहते हैं उस सेंट्रल एटम के इर्द गिर्द जो आउटर ऑर्बिटल है वो लोन पेयर भी मौजूद होते हैं, बॉन्ड पेयर भी मौजूद होते हैं, तो उसको डिसी-, डिसाइड किया जा सकता है उनकी बेस पे मॉलिक्यूल्स की शेप्स को और ज्योमेट्री को। अब देखें फिर जो नेलहम, ये एक्सप्लेन किया गया 1940 में, सेजविक एंड पॉल ने ये सजेशन दी कब, 1940 में। फिर नेलहम एंड गिलेस्पी ने 1957 में इसको डेवलप कर दिया। इसी VSEPR थ्योरी को क्या किया, डेवलप किया। कब, 1957 में। किसने डेवलप किया, नेलहम एंड गिलेस्पी ने। तो उसने फिर यही बात की, यही उसने कहा shapes of molecule can be explained by the electron pair. लेकिन उसने कहा कि ये जो सारी बातें हैं ये किसके लिए हैं, for non transition elements. Previous video में मैंने बड़ी डिटेल के साथ बताया था कि VSEPR थ्योरी में जो हम शेप्स को एक्सप्लेन करते हैं ये नॉन ट्रांजिशन एलिमेंट्स और कम कंपाउंड्स के लिए होती है। अगर हम ट्रांजिशन मेटल्स, ट्रांजिशन मेटल के जो कम्प्लेक्सेस बनते हैं उनको एक्सप्लेन करना हो तो उसके लिए फिर मॉडर्न एक और थ्योरी आई थी जिसे हम कहते थे ligand field theory, LFT और CFT crystal field theory. वो ट्रांजिशन मेटल के कम्प्लेक्सेस के लिए L F T, C F T, और नॉन ट्रांजिशन एलिमेंट्स को एक्सप्लेन करने के लिए कौन सी थ्योरी? VSEPR theory. अब देखते हैं इसकी बेसिक एजम्पशन क्या थी, किस बेस पे कौन सी बात एज्यूम की गई VSEPR थ्योरी में। तो यहाँ पे देखते हैं valence electron pair. Valence electron pair वो लॉन पेयर भी हो सकता है, it may be bond pair. कहता है valence electron pair arrange themselves around the central atom. एक एटम सेंटर में होगा, एक एटम सेंटर में होगा और उसके साथ इस तरह से तीन अलग अलग इलेक्ट्रॉन, एक ग्रुप, दो ग्रुप, तीन ग्रुप अटैच होंगे। अच्छा, फिर कहता है वैलेंस इलेक्ट्रॉन लॉन पेयर और bond pair arrange themselves around a central atom to remain at maximum distance apart. उसने कहा कि जब एक सेंट्रल एटम के इर्द गिर्द ये एटम्स अटैच होंगे, लॉन पेयर या बॉन्ड पेयर होंगे, तो ये अपने आप को मैक्सिमम डिस्टेंस पे रखेंगे। देखें, ऐसा नहीं हो सकता कि इनके दरमियान में डिस्टेंस कम हो, सब के दरमियान में यहाँ भी उतना ही डिस्टेंस है, यहाँ भी उतना ही डिस्टेंस है, यहाँ भी उतना ही डिस्टेंस है। तो ऐसा नहीं हो सकता एक के दरमियान यूँ डिस्टेंस कम हो जाए और यहाँ भी डिस्टेंस ज़्यादा है, इधर डिस्टेंस कम है, ऐसा नहीं होगा। क्यों कि ये इलेक्ट्रॉन पेयर और ये इलेक्ट्रॉन पेयर आपस में क्या करेंगे? रिपेल करेंगे। इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन को क्या करता है? रिपेल करता है। तो ये लॉन पेयर ये लॉन पेयर एक दूसरे को रिपेल करेंगे, तो ये कहाँ पे आ जाएंगे? मैक्सिमम डिस्टेंस पे। कहाँ पे आ जाएंगे? मैक्सिमम डिस्टेंस पे। जब वो मैक्सिमम डिस्टेंस पे आएंगे तो हम कहते हैं मैक्सिमम डिस्टेंस अपार्ट। अपार्ट का मतलब दो लॉन पेयर या बॉन्डिंग पेयर या दो इलेक्ट्रॉन पेयर के दरमियान में मैक्सिमम डिस्टेंस हो, उसे कहते हैं मैक्सिमम डिस्टेंस अपार्ट। तो ये मैक्सिमम डिस्टेंस क्यों होता है? Repulsions at a minimum, to keep repulsions at a minimum, कि रिपल्शंस ताकि कम से कम रहें। अगर हम इसको नज़दीक कर देंगे तो इलेक्ट्रॉन पेयर इलेक्ट्रॉन पेयर क्या करेगा? रिपेल। तो यहाँ पे रिपल्शंस बढ़ जाएंगी। तो रिपल्शंस को अगर हमने कम करना हो तो इसको डिस्टेंस मैक्सिमम कर देंगे, तो मैक्सिमम डिस्टेंस करने से क्या होगा? रिपल्शंस मिनिमम हो जाएंगी। ठीक है, तो दो बातें यहाँ पे अहम है जो आपने जहन में रखनी है कि वैलेंस इलेक्ट्रॉन पेयर अपने आप को अरेंज करेगा, वैलेंस इलेक्ट्रॉन पेयर अपने आप को सेंट्रल एटम के इर्द गिर्द इस तरह से अरेंज करेगा कि उनके दरमियान में मैक्सिमम डिस्टेंस हो। First one important is maximum distance part, and second one क्यों? To repulsions at a minimum, distance maximum होगा और रिपल्शंस मिनिमम होंगी। तो दूसरे लफ्जों में कहते हैं मैक्सिमम डिस्टेंस, कोई भी मॉलिक्यूल की मैक्सिमम स्टेबिलिटी कब होती है? जब इलेक्ट्रॉन पेयर के दरमियान में मैक्सिमम डिस्टेंस हो, और जब मैक्सिमम डिस्टेंस होगा और मिनिमम रिपल्शंस होंगी, तो हम कहते हैं कि किसी भी मॉलिक्यूल की मैक्सिमम स्टेबिलिटी कब होगी? जब डिस्टेंस मैक्सिमम हो बिटवीन the electron pair और मिनिमम रिपल्शंस हो, तो वो मॉलिक्यूल क्या होगा, स्टेबल। जब डिस्टेंस कम कर दें तो वो स्टेबल नहीं होगा। डिस्टेंस अगर यहाँ से हम कम कर दें तो वो स्टेबल नहीं होगा, क्योंकि रिपल्शंस बढ़ जाएंगी, तो वो रिपेल करेंगे तो वो स्टेबल नहीं रहेगा। जब मैक्सिमम डिस्टेंस पे चले जाएगा फिर वो क्या हो जाएगा, स्टेबल। तो मैक्सिमम स्टेबिलिटी के लिए क्या चीज़ होनी चाहिए, मैक्सिमम डिस्टेंस। और जब डिस्टेंस मैक्सिमम कर देंगे तो फिर रिपल्शंस क्या हो जाएंगी, डेफिनेटली वो रिपल्शंस कम हो जाएंगी, मिनिमम हो जाएंगी। तो अब हम देखते हैं, अ, पोस्टुलेट्स ऑफ VSEPR theory. पहला पोस्टुलेट क्या है, geometry of the molecule depend upon both lone pair as well as bond pair. के पहला पोस्टुलेट ये है कि किसी भी मॉलिक्यूल की जो स्ट्रक्चर है या ज्योमेट्री है या उसकी जो शेप है, शेप डिपेंड करती है जो उसके अंदर इलेक्ट्रॉन पेयर दो किस्म के होते हैं, लोन पेयर या बॉन्ड पेयर, तो दोनों पे डिपेंड कर रही होती है उसकी शेप। ऐसा नहीं है कि सिर्फ हम बॉन्डिंग पेयर को कंसीडर करें, लोन पेयर को कंसीडर ना करें और ज्योमेट्री को फाइंड आउट कर लें। नहीं, ज्योमेट्री को और शेप्स को फाइंड आउट करने के लिए कौन-कौन सी चीज़ों को जहन में रखना होगा, दोनों को। First one lone pair, second one bonding pair. Lone pair और बॉन्डिंग पेयर को दोनों को जहन में रखते हुए हम उसकी ज्योमेट्री को और शेप को डिटरमिन कर सकते हैं। सेकंड पोस्टुलेट, सेकंड पोस्टुलेट क्या है? अच्छा, पहला जो है ना ज्योमेट्री ऑफ मॉलिक्यूल, ये वही पॉइंट है जो हमने यहाँ पे डिस्कस किया कि दोनों बॉन्ड पेयर लोन पेयर मिलकर डिसाइड करते हैं। अच्छा, दूसरा इसका पोस्टुलेट क्या है? Maximum distance between electron pair. ये वही है जो हमने बेसिक अजम्पशन में डिस्कस कर लिया। क्या कि इलेक्ट्रॉन पेयर अपने आप को क्या रखेंगे, मैक्सिमम डिस्टेंस पे। मैक्सिमम डिस्टेंस पे क्यों रखेंगे? ताकि उनके दरमियान में रिपल्शंस क्या हो जाएं, कम हो जाए और मॉलिक्यूल क्या हो जाएगा, स्टेबल। यही बात है सेकंड पोस्टुलेट में कि electron pair around the central polyvalent atom, दरमियान में जो एटम होगा वो पॉलीवेलेंट होगा और उसे हम सेंट्रल पॉलीवेलेंट एटम कहते हैं। वो electron pair around the central polyvalent atom remain at maximum distance part, वही बात maximum distance part to avoid repulsions. Repulsions को ख़त्म करने के लिए अपने आप को क्या कर लेंगे, मैक्सिमम डिस्टेंस पे ले जाएंगे। ठीक है, तो मैक्सिमम डिस्टेंस पे ले जाने से वो क्या हो जाएगा, स्टेबल। तो दूसरे पोस्टुलेट की हेडिंग क्या है, maximum distance between electron pair. Electron pair around the central polyvalent atom remain at maximum distance apart to avoid repulsions. Same.
अब आते हैं हम थर्ड पॉस्टुलेट पे, विच इज़ इम्पॉर्टेंट एंड थोड़ा सा लेंथी है एंड सम हाउ लेंथी। तो इसके मैंने आप लोगों के लिए आसानी के लिए दो हिस्से बना दिए हैं, एक थ्री वन और एक थ्री टू। दो पार्ट्स में मैंने डिवाइड कर दिया ताकि आप लोगों के लिए समझना आसान हो। पहले हिस्से में क्या है, lone pair versus bond pair. ये जो हम बात कर रहे हैं ना, इलेक्ट्रॉन पेयर दो किस्म के होते हैं, एक बॉन्ड पेयर होता है, एक लोन पेयर होता है। यहाँ भी हमने बात की लोन पेयर होता है, एक बॉन्ड पेयर होता है। तो लोन पेयर और बॉन्ड पेयर क्या चीज़ है ये मैंने आपको अभी बता दिया कि लोन पेयर जो एटम का अपना इलेक्ट्रॉन पेयर हो उसे लोन पेयर कहते हैं, और अगर एक एटम दूसरे एटम से मिलके बॉन्ड बना रहा हो और उसके दरमियान में इलेक्ट्रॉन पेयर हो, दो एटम्स का मुश्तरका, तो उसे हम कहते हैं बॉन्डिंग पेयर। तो लोन पेयर और बॉन्ड पेयर के दरमियान में क्या रिलेशन है? हम कहते हैं lone pair occupy more space as compare to bonding pair. तो कहने का मतलब ये है कि लोन पेयर जो है ना, लोन पेयर वो ज़्यादा जगह घेरेगा as compare to bonding pair. Bonding pair की निस्बत लोन पेयर ज़्यादा जगह घेरेगा, ज़्यादा जगह को ऑक्यूपाई करेगा। क्यों, व्हाट इज़ द रीज़न, यहाँ पे स्टडी करते हैं। Lone pair occupy more space than the bonding pair, what is the reason? Reason को यहाँ पे डिस्कस करते हैं। देखें जो लोन पेयर है, अभी मैंने बताया लोन पेयर होता है किसी एक एटम का इलेक्ट्रॉन पेयर, एक एटम का इलेक्ट्रॉन पेयर। तो लोन पेयर की जब हम बात करेंगे तो हम कहेंगे lone pair is attracted by only one nucleus, वो एक ही न्यूक्लियस उसको अट्रैक्ट कर रहा होगा। क्यों? कि वो उसी एटम का अपना इलेक्ट्रॉन पेयर है तो उसको एक ही न्यूक्लियस अट्रैक्ट करेगा। जबकि जो बॉन्डिंग पेयर की बात करेंगे तो बॉन्डिंग पेयर वो होता है जो दो एटम्स के दरमियान में बॉन्ड बना रहा हो और उस बॉन्डिंग पेयर को दोनों एटम और दोनों एटम के न्यूक्लियस अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहे होंगे। इट्स मीन लोन पेयर को सिर्फ एक न्यूक्लियस अट्रैक्ट कर रहा है और बॉन्डिंग पेयर को दोनों तरफ से अट्रैक्शंस हो रही हैं बाई बोथ न्यूक्लियाई। अच्छा, उससे होगा क्या? देखें, lone pair attracted only by one nucleus while the bonding pair attracted by two nuclei. Bonding pair को दो न्यूक्लियाई अट्रैक्ट कर रहे होते हैं। अच्छा, उसके रिजल्टेंट पे फिर जब ऐसा होता है फिर रिजल्ट क्या होता है, कंक्लूजन क्या होगा? देखें, लोन पेयर को दूसरा नाम है नॉन बॉन्डिंग पेयर। एक बॉन्डिंग पेयर और दूसरा नॉन बॉन्डिंग पेयर। जो बॉन्डिंग में हिस्सा नहीं ले रहा होता वो लोन पेयर होता है, ठीक है। तो लोन पेयर का दूसरा नाम है non bonding pair. Lone pair और non bonding pair experiences less nuclear attraction. जैसा कि अभी हमने कहा कि उसको सिर्फ एक न्यूक्लियस अट्रैक्ट कर रहा होगा, इट्स मीन जब एक न्यूक्लियस अट्रैक्ट करेगा तो उस पर अट्रैक्शंस कम होंगी, न्यूक्लियर अट्रैक्शंस क्या होंगी, कम। तो हम कहते हैं experience lone pair experiences less nuclear attraction, कि इसके ऊपर न्यूक्लियर अट्रैक्शन जो होंगी वो क्या होंगी, कम होंगी। जब न्यूक्लियर अट्रैक्शन कम होंगी so electronic charge spread out in the space.
जब न्यूक्लियर अट्रैक्शन कम होगी तो उसका जो इलेक्ट्रॉनिक चार्ज होगा वो स्प्रेड आउट हो जाएगा इन द स्पेस, क्योंकि अट्रैक्शंस कम है। अगर बॉन्डिंग पेयर पे अट्रैक्शन ज़्यादा होती हैं तो वो दोनों न्यूक्लियस उसको अट्रैक्ट कर रहे होते हैं, वो फैलता नहीं है, स्प्रेड आउट नहीं होता स्पेस में। जब लोन पेयर है उसको एक ही न्यूक्लियर न्यूक्लियस अट्रैक्ट कर रहा है तो वो एक ही न्यूक्लियस के इर्द गिर्द फैल जाएगा, स्प्रेड आउट हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, उससे फ़र्क क्या पड़ेगा? So electronic charge spread out in the space. जब वो स्प्रेड आउट हो जाएगा फिर क्या होगा? It exert greater repulsion on bonding pair. वो जो बॉन्डिंग पेयर होगा उस पर उसको रिपेल कर रहा होगा, बॉन्डिंग पेयर को क्या करेगा? रिपेल। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे हम देखते हैं, स्टडी करते हैं कि यहाँ पे कोई सेंट्रल एटम है, एक बॉन्ड यहाँ पे बना हुआ है, एक बॉन्ड यहाँ पे बना हुआ है और एक यहाँ पे लोन पेयर है। तो अब ये लोन पेयर क्या करेगा? ये इन दोनों बॉन्डिंग पेयर को, यहाँ पे बॉन्डिंग पेयर यूँ मैं अलहदा से शक्ल शो कर रहा हूँ कि दोनों बॉन्डिंग पेयर को क्या करेगा? रिपेल। क्यों? कि इस बॉन्डिंग पेयर के साथ इधर भी कोई एटम अटैच है, इधर भी एटम अटैच है, तो इस बॉन्डिंग पेयर को दो न्यूक्लियस अट्रैक्ट कर रहे होते हैं, जबकि लोन पेयर को सिर्फ एक ही न्यूक्लियर अट्रैक्ट कर रहा होता है। तो ये वाला जो है लोन पेयर यहाँ पे फैल जाएगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा? स्प्रेड आउट, ऐसे फैल जाएगा। तो इन दोनों बॉन्डिंग पेयर को क्या करेगा? रिपेल करेगा। और रिजल्टेंट के तौर पे क्या होगा? रिजल्टेंट के तौर पे कुछ इस तरह की शक्ल होगी कि ये रिपेल जब करेगा तो ये थोड़ा सा नीचे की तरफ रिपेल हो जाएंगे और यहाँ पे इलेक्ट्रॉन पेयर अपनी ज़्यादा जगह घेर लेगा। ये जो हम कहते हैं ना, lone pair occupy more space than bond pair. क्यों? क्योंकि वो एक न्यूक्लियस उसको अट्रैक्ट कर रहा है तो ये ज़्यादा जगह घेरेगा और बॉन्डिंग पेयर को क्या, क्या कर देगा? रिपेल कर देगा। तो रिजल्टेंट के तौर पे पहले इस तरह से कंडीशन थी, तो जब लोन पेयर ने उनको रिपेल किया तो ये बॉन्ड थोड़ा सा नीचे की तरफ बेंड हो गए। तो इट्स मीन हम कहते हैं लोन पेयर और non bonding pair experience less nuclear attractions, nuclear attractions कम होंगी, so electronic charge spread out in space, वो स्पेस में क्या हो जाएगा? स्प्रेड आउट, फैल जाएगा। So exert greater repulsions on bonding pair, ये जो बॉन्डिंग पेयर होंगे उनको रिपेल करेगा, रिपेल करके नीचे धकेल देगा। तो अब ओवरऑल अब हम इस बात को कंक्लूड करते हैं, क्या कहते हैं? इन दिस वे, इस तरीके से, in this way lone pair tend to compress bond pair. Lone pair bond pair को कंप्रेस करने की कोशिश करेगा। जब लोन पेयर बॉन्ड पेयर को कंप्रेस करेगा, खुद ज़्यादा जगह घेरेगा और उसको कंप्रेस करते हुए उसे थोड़ी जगह देगा। जब थोड़ी जगह देगा तो उसका एंगल भी चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमने इसको स्टडी कर लिया कि lone pair versus bond pair, lone pair occupy more space than the bond pair. क्यों? कि ये रीज़न हमने पढ़ ली। अब हम देखते हैं।
वैंडर वाल रिपल्शंस, इसी की बात हो रही है, lone pair versus bond pair की। तो वैंडर वाल रिपल्शंस मॉलिक्यूल्स, ये जो इलेक्ट्रॉन पेयर है ना, lone pair, lone pair, lone pair, bonding pair और lone bonding pair, bonding pair, इनके दरमियान में रिपल्शंस होती हैं। जैसा कि मैंने अभी एक मिनट पहले बताया आप लोगों को कि यहाँ पे इस तरह से एक मॉलिक्यूल है, इसके यहाँ पे ग्रुप लगे हुए हैं, ये भी इलेक्ट्रॉन पेयर है, ये भी इलेक्ट्रॉन पेयर है, ये नज़दीक नहीं आएगा, क्या हो जाएगा, मैक्सिमम डिस्टेंस पे चला जाएगा, मैक्सिमम डिस्टेंस पे। क्यों? क्योंकि इनके दरमियान में रिपल्शंस कम हो जाएंगे और ये स्टेबल होने के लिए मैक्सिमम डिस्टेंस पे चला जाएगा। अब हम देखते हैं कि इनके दरमियान में क्या होंगी रिपल्शंस, क्या होंगी रिपल्शंस। हमने देखना है कि ये रिपल्शंस किस में ज़्यादा होंगी और किस में कम होंगी, यानी कि ऑर्डर ऑफ रिपल्शंस का हमें पता होना चाहिए। It is very important. ये एमसीक्यूज में भी पूछा जा सकता है, शॉर्ट क्वेश्चन में भी पूछा जा सकता है कि लोन पेयर लोन पेयर को ज़्यादा रिपेल करेगा या लोन पेयर बॉन्ड पेयर को ज़्यादा रिपेल करेगा या बॉन्ड पेयर बॉन्ड पेयर को ज़्यादा रिपेल करेगा। तो हम कहते हैं order of repulsions between electron pair, lone pair lone pair की रिपल्शंस ज़्यादा होंगी, लोन पेयर लोन पेयर की रिपल्शंस क्या होंगी, ज़्यादा होंगी। क्यों? क्योंकि वो ज़्यादा जगह ऑक्यूपाई करता है, ऑक्यूपाई मोर स्पेस। तो यहाँ पे बॉन्डिंग पेयर वो क्या कर देगा, रिपेल करेगा और ख़ुद ज़्यादा जगह घेरेगा। जब वो ज़्यादा जगह घेरने की कोशिश करेगा तो उसके अंदर रिपल्शंस भी ज़्यादा होंगी। तो हम कहेंगे repulsions between lone pair lone pair will be greater than the repulsions between lone pair and bonding pair. तो हम फिर कहेंगे the repulsions between lone pair and bonding pair will be greater than the repulsions between bonding pair and bonding pair. तो इसका ऑर्डर ये होगा, लोन पेयर लोन पेयर की रिपल्शन ज़्यादा होंगी, लोन पेयर बॉन्ड पेयर की रिपल्शन उससे कम होंगी, और दोनों ही बॉन्ड पेयर हों, बॉन्ड पेयर बॉन्ड पेयर की रिपल्शन सबसे कम होगी। ठीक है, अब देखते हैं हायर इलेक्ट्रॉनिक चार्ज डेंसिटी। हमने यहाँ तक स्टडी किया सिंगल बॉन्ड, कौन सी चीज़ स्टडी की, सिंगल बॉन्ड। अब देखते हैं कुछ बॉन्ड होते हैं डबल कोवेलेंट बॉन्ड और कुछ बॉन्ड होते हैं ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड। <clears throat> तो अगर डबल कोवेलेंट बॉन्ड हो या ट्रिपल बॉन्ड हो, जब डबल बॉन्ड होगा तो इलेक्ट्रॉन पेयर कितने होंगे, टू इलेक्ट्रॉन पेयर। जब ट्रिपल बॉन्ड होगा तो इलेक्ट्रॉन पेयर कितने होंगे, तीन। तो हम कहते हैं two electron pair of double bond and three electron pair of triple bond will contain, contain higher electronic charge density. ये क्या चीज़ लिखी हुई है, इलेक्ट्रॉनिक, इलेक्ट्रॉनिक चार्ज डेंसिटी। कहता है two electron pair of double bond and three electron pair of triple bond contain higher electronic charge density. देखें एक दो एटम्स के दरमियान में एक सिंगल बॉन्ड है, दो इलेक्ट्रॉन है। अगर डबल बॉन्ड कर दिया जाए, अब इलेक्ट्रॉन कितने हो गए, इलेक्ट्रॉन के पेयर हो गए दो, इलेक्ट्रॉन हो गए चार, टोटल इलेक्ट्रॉन कितने हो गए फोर, पेयर दो, इलेक्ट्रॉन चार। इट्स मीन इलेक्ट्रॉन के ऊपर होता है नेगेटिव चार्ज, इलेक्ट्रॉन्स की तादाद बढ़ेगी तो उनके ऊपर चार्ज भी बढ़ेगा, तो हम कहते हैं इलेक्ट्रॉनिक चार्ज डेंसिटी ज़्यादा हो जाएगी। जब ट्रिपल बॉन्ड आएगा तो तीन इलेक्ट्रॉन पेयर होंगे, टोटल सिक्स इलेक्ट्रॉन होंगे, सिक्स इलेक्ट्रॉन्स पे चार्ज भी उतना ही ज़्यादा होगा और उनकी चार्ज डेंसिटी भी ज़्यादा होगी। तो हम कहते हैं two electron pair of double bond and three electron pair of triple bond contain higher electronic charge density. Therefore, therefore three electron pair of triple bond, three electron pair of triple bond और two electron pair of double bond occupy more space as compare to one electron pair. ये जो वन इलेक्ट्रॉन पेयर है ना सिंगल बॉन्ड, इसकी निस्बत डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड ये थोड़ी सी ज़्यादा जगह ऑक्यूपाई करेंगे, ठीक है। तो हमने कहा देयरफॉर थ्री इलेक्ट्रॉन पेयर और two electron pair occupy more more space as compare to one electron pair. फिर ऑर्डर क्या होगा इसका, ऑर्डर ऑफ ऑक्यूपाइड स्पेस क्या होगा, three electron pair of triple bond will occupy more space, occupy more space as compare to two electron pair of double bond occupy more space as compare to one electron pair of single bond. ये ऑर्डर होगा। तो लेकिन यहाँ तक तो सूरत हाल नॉर्मल थी, बट यहाँ पे कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट है। बट क्या होगा, but behave like single electron pair. ये जो डबल बॉन्ड है या ट्रिपल बॉन्ड है ये बिहेव करेंगे, behave like single electron pair. ये थ्री इलेक्ट्रॉन पेयर और टू इलेक्ट्रॉन पेयर बिहेव करेंगे like single electron pair to determine geometry. जब हम ज्योमेट्री की बात करेंगे और जब हम शेप्स ऑफ मॉलिक्यूल की बात करेंगे तो डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड या टू इलेक्ट्रॉन पेयर और three electron pair will behave as single electron pair, single electron pair की तरह, अ, बिहेव करेंगे जब हम ज्योमेट्री को डिटरमिन करेंगे। रीजन क्या है, what is the reason, because they exist between two nuclei like single bond. जिस तरह दो एटम्स के दरमियान में सिंगल बॉन्ड होता है, दो एटम्स के दरमियान में कौन सा बॉन्ड होता है, सिंगल बॉन्ड। तो डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड भी बिल्कुल ऐसे ही होगा कि डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड भी दो न्यूक्लियस के दरमियान में होगा, सिंगल बॉन्ड भी दो न्यूक्लियस के दरमियान, डबल बॉन्ड भी दो न्यूक्लियस के दरमियान, ट्रिपल बॉन्ड भी दो न्यूक्लियस के दरमियान होगा। इसलिए ज्योमेट्री फाइंड आउट करने के लिए और शेप्स को डिटरमिन करने के लिए डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड की तरह बिहेव करेंगे। हम जहन में रखेंगे डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड को सिंगल बॉन्ड के तौर पे ही कंसीडर करेंगे जब हम ज्योमेट्री को फाइंड आउट कर रहे हैं। लास्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है रेगुलर शेप और इरेगुलर शेप। कुछ मॉलिक्यूल्स की शेप होती है रेगुलर और कुछ मॉलिक्यूल्स की शेप होती है इरेगुलर, ठीक है। तो हम देखते हैं if all electron pair are bonding pair, कौन से जितने भी इलेक्ट्रॉन पेयर हैं वो सब के सब क्या हों, अगर वो बॉन्डिंग पेयर हों then shapes will be regular. के मॉलिक्यूल के अंदर जो बॉन्ड बन रहे हैं, जो इलेक्ट्रॉन पेयर मौजूद हैं, वो सारे के सारे इलेक्ट्रॉन पेयर क्या हों, बॉन्डिंग पेयर हों। अगर सारे ही इलेक्ट्रॉन पेयर बॉन्डिंग पेयर हों तो शेप्स क्या होंगी, रेगुलर। और अगर कोई बॉन्डिंग पेयर के अलावा कोई लोन पेयर भी मौजूद हो, if molecule contain some lone pair, अगर बॉन्डिंग पेयर के अलावा कोई लोन पेयर भी मौजूद हो then the shapes will be irregular. तो यहाँ तक आपका VSEPR थ्योरी, उसका इंट्रोडक्शन, उसके चार पॉस्टुलेट्स यहाँ तक कंप्लीट हो गए।